Hello friends, welcome to A24 Knowledge A official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CRIS। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो Notification है Centre for Railway Information System में आपके यहाँ पर जारी की गई है। तो फ्रेंड्स, रेल सूचना प्रणाली केंद्र में जो ये recruitment Notification है ये फ्रेंड्स आपके जारी हुई है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर मीन्स रोजगार समाचार में, जिसके लिए फ्रेंड्स आप online आवेदन कर सकते हैं। अभी फ्रेंड्स अगर आपको चेक करना है इसकी recruitment Notification क्या है तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको जाना होगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta.com पर, जहां पर जाकर फ्रेंड्स आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। यहां पर फ्रेंड्स आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी, या फ्रेंड्स आप डायरेक्टली Jobrasta.com पर भी विजिट कर सकते हैं, आपको इसका लिंक जो है मिल जाएगा इसके होम पेज पर। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप एप्लीकेबल हैं, Eligible हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें online अप्लाई कर पाएंगे। बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर CRIS Recruitment 2022 Notification के बारे में, इसकी डिटेल के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स एक चीज ध्यान रखिएगा, जो आपका Notification जारी होगा ऑफिशियल Notification, ये इसके कैरियर सेक्शन में जारी होगा, पर अभी ये Notification यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला कि ये जो Notification है ये जारी हुई है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर मीन्स रोजगार समाचार में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर जो कि 19 से 25 नवंबर 2022 का है, इसमें आपकी Notification है ये Centre for Railway Information System में, जिसमें फ्रेंड्स आपसे कहा गया है कि इस वैकेंसी के लिए यहाँ पर जो इसके ऑफिसेज हैं CRIS के, जो कि न्यू दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, चेन्नई, सिकंदराबाद या उसके जो भी आपके यहाँ पर यूनिट्स हैं उसमें आपके स्टाफ के लिए recruitment जारी की गई है 24 पोस्ट के लिए। अब यहाँ पर जो ये वैकेंसी है ये आपके junior electrical engineering, junior civil engineer, इसके अलावा Executive पोस्ट के लिए आपकी यहाँ पर जारी की गई है। सिलेक्शन जो होगा वो friends computer based test mean CBT के बेसिस पर आपका होने वाला है। अब बात करते हैं इसके डिटेल Notification के बारे में। तो देखिए सबसे पहले है ओपनिंग डेट। तो आपके जो online फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएंगे फ्रेंड्स 21 नवंबर 2022, मतलब सोमवार से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। आप इसमें online आवेदन कर सकते हैं, साथ में एप्लीकेशन फीस पे कर सकते हैं 20 दिसंबर 2022 तक। तो इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ पर क्या रहेंगी, 21 नवंबर 2022 से 20 दिसंबर 2022 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसका जैसे ही फुल अपडेट आएगा उसके बारे में हम आपको अलग से अपडेट करेंगे, या फिर आप Jobrasta.com पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसकी वैकेंसीज की डिटेल के बारे में। तो सबसे पहले फ्रेंड्स बात करते हैं एज लिमिट की। तो देखिए 22 से 28 साल आपका एज क्राइटेरिया यहाँ पर रहेगा, मतलब मिनिमम जो एज है वो 22 साल, मैक्सिमम जो एज है वो 28 साल आपकी रहेगी। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट है तो आपको अपर एज में छूट यहाँ पर मिल जाती है। जैसे एससी या एसटी कैंडिडेट है तो अपर एज में 5 साल की छूट आपको मिल जाएगी, ओबीसी कैंडिडेट है तो 3 साल की छूट आपको यहाँ पर अपर एज में मिल जाती है।
इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका स्केल ऑफ पे है, इसमें देखिए लेवल सिक्स का आपका पे मैट्रिक्स रहेगा, जो कि सेवन सीपीसी के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पर रहने वाला है। इसके अलावा आपको अदर डीए और उसके अलावा जो अलाउंस है वो भी आपको यहाँ पर मिलेंगे। बेसिक पे जो है फ्रेंड्स बिगनिंग में वो आपका पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ रहेगा, साथ में आपको जो डीए एप्लीकेबल है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसका मतलब यहाँ पर यह है कि आपकी जो सैलरी है वो अड़तालीस हज़ार आठ सौ बावन रुपये यहाँ पर हो जाएगी इंक्लूडिंग डीए। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो क्वालिफाई मार्क्स हैं वो आपके यहाँ पर होने चाहिए अगर आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें। जैसे सबसे पहले वैकेंसी है जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की, इसमें आपकी चार वैकेंसीज हैं। जूनियर सिविल इंजीनियरिंग में आपकी एक वैकेंसी यहाँ पर रहती है। एजुकेटिव में फ्रेंड्स पर्सनल एडमिनिस्ट्रेशन या एचआरडी में नौ वैकेंसीज हैं। एजुकेटिव फाइनेंस एंड अकाउंट्स में आपकी आठ वैकेंसीज रहेंगी और एजुकेटिव प्रोक्योरमेंट में दो वैकेंसीज आपकी यहाँ पर रहती हैं। टोटल फ्रेंड्स यहाँ पर 24 वैकेंसी हैं, जिसमें जनरल के लिए 11, एससी के लिए 3, एसटी के लिए 2, ओबीसी के लिए 6 और ईडब्ल्यूएस के लिए 2 वैकेंसीज आपकी रहती हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं, इसमें फ्रेंड्स जो क्वालिफिकेशन है उसमें आपका फ्रेंड्स कम से कम 60% मार्क्स आपके होने चाहिए या उसके इक्विवेलेंट सीजीपी आपका होना चाहिए। अगर आपके पास यहाँ पर जो डिग्री या डिप्लोमा है उसमें रिक्वायर्ड परसेंटेज यहाँ पर है तो ही आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। अगर आप S C S T P H candidate है तो जो मिनिमम क्वालिफाई मार्क्स हैं ये आपके 55% मार्क्स रहते हैं, 5% का आपको रिलैक्सेशन मिल जाता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको वैकेंसीज की डिटेल, आपको उसकी कैटेगरी वाइज डिटेल, साथ में एज लिमिट और आपको जो सैलरी है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो एज लिमिट है आपका 22 से 28 साल, इसके लिए जो कट ऑफ डेट रखी गई है वो 31 दिसंबर 2022 रखी गई है। तो आपकी जो भी एज लिमिट है वो 31 दिसंबर 2022 को आप काउंट कर लेंगे। रिजर्वेशन फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मिल जाएगा जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू मिलता है। आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपकी मैट्रिकुलेशन या सेकेंडरी स्कूल का जो एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट है, मतलब टेंथ का सर्टिफिकेट या उसके इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर चेक किया जाएगा। तो आप जो भी आपकी जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही आप फिल करेंगे। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस की। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है कैंडिडेट जो कि फ्रेंड्स वैलिड उनके पास यहाँ पर क्वालिफिकेशन है और जब आप अप्लाई करते हैं उस डेट तक आपके पास ये क्वालिफिकेशन है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और केवल एक ही पोस्ट के लिए आप यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे, मल्टीपल पोस्ट के लिए अप्लाई आप नहीं कर सकते। इसके बाद फ्रेंड्स ये देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले है जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर। इसमें फ्रेंड देखिए तीन साल का डिप्लोमा रिक्वायर्ड रहेगा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में 60% मार्क्स के साथ। रिजर्व कैंडिडेट हैं तो 55% मार्क्स होने चाहिए। अब यहाँ पर आपसे कहा गया है कि अगर आपके पास डिग्री भी है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में और वो अप्रूव्ड है, गवर्नमेंट अप्रूव्ड है यूजीसी, एआईयू या एआईसीटी द्वारा, तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, पर यह रेगुलर मोड में होनी चाहिए।
जूनियर सिविल इंजीनियरिंग के लिए तीन साल का डिप्लोमा आपका रिक्वायर्ड रहेगा सिविल इंजीनियरिंग में सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ। सेम रिजर्व कैंडिडेट है तो फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स, और अगर आपके पास डिग्री भी है सिविल इंजीनियरिंग में तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद है एजुकेटिव पर्सनल एडमिन और एचआरडी। इसमें देखिए ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास किसी भी स्ट्रीम में है, आर्ट्स में, कॉमर्स में, साइंस में आप आवेदन कर सकते हैं, पर साथ में आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा या फिर एमबीए इन पर्सनल या एचआरडी या एचआरएमएस में होना चाहिए। और ये फ्रेंड्स कम से कम सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए डिग्री या डिप्लोमा में। इसमें फ्रेंड्स आपके यहाँ पर नीचे आपको जो वैकेंसी दी गई है वो है एजुकेटिव फाइनेंस एंड अकाउंट्स। अब यहाँ पर जो रिक्वायरमेंट है वो पोस्ट ग्रेजुएट की है जो कि कॉमर्स में है, या फ्रेंड्स ग्रेजुएट आपने किसी भी डिसिप्लिन में किया है पर पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा आपके पास है या एमबीए है फाइनेंस में तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंट मार्क्स यहाँ पर भी आपके रिक्वायर्ड रहेंगे, रिजर्व कैंडिडेट के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपके रहते हैं। इसके बाद है एजुकेटिव प्रोक्योरमेंट की वैकेंसी, तीन साल का डिप्लोमा है किसी भी इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में, या फ्रेंड्स आपके पास एमबीए है लॉजिस्टिक में या सप्लाई चेन मैनेजमेंट में सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स इसका एलिजिबिलिटी कंडीशंस रहता है, अगर आप ये फुलफिल करते हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं अब इसके देखिए सिलेक्शन प्रोसेस की। तो सिलेक्शन जैसे वीडियो के स्टार्टिंग में कहा कि जो सिलेक्शन है ये कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम मतलब सीबीटी के मोड में होगा। अब सीबीटी में क्या-क्या पूछा जाएगा, सबसे पहले है जूनियर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर। इसमें देखिए आपके दो सेक्शंस होंगे, पार्ट वन जनरल एप्टीट्यूड या रीजनिंग का होगा जिसमें आपके चौबीस क्वेश्चन होंगे, और जो पार्ट टू होगा वो आपके डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट, जैसे आपका इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी है तो इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे 96 क्वेश्चन जो कि आपके पेपर में होने वाले हैं, और पेपर फ्रेंड्स एमसीक्यू लेवल का रहेगा और इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में आपको अवेलेबल रहने वाला है। इसके बाद है जूनियर इंजीनियर सिविल। इसमें देखिए आपका पार्ट वन जो है वो जनरल एप्टीट्यूड का होगा, मींस रीजनिंग का होगा, चौबीस क्वेश्चंस आपके होंगे, और पार्ट टू जो है वो डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट सिविल से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे नाइंटी सिक्स क्वेश्चंस जो कि आपके सीबीटी में आपसे पूछे जाने वाले हैं। एजुकेटिव फ्रेंड्स पर्सनल एडमिन या एचआरडी में आपका जो पार्ट वन है वो जनरल एप्टीट्यूड या रीजनिंग का होगा जिसमें आपके चालीस क्वेश्चन होंगे, और जो पार्ट टू होगा वो सेम आपके डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे, अस्सी क्वेश्चंस आपके यहाँ पर रहेंगे। इसके बाद है friends next post executive finance and account. इसमें भी जो पहला पार्ट है जनरल एप्टीट्यूड या रीजनिंग का ही रहेगा, पर इसमें जो क्वेश्चंस है वो तीस क्वेश्चन रहेंगे। पार्ट टू जो है वो डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट आपका होगा फाइनेंस एंड अकाउंट का, जिसमें आपके नब्बे क्वेश्चंस रहने वाले हैं। इसके बाद फ्रेंड जो नेक्स्ट पोस्ट है वो है एजुकेटिव प्रोक्योरमेंट की, जिसमें पहला पार्ट जो है वो जनरल एप्टीट्यूड या रीजनिंग का होगा, चौबीस क्वेश्चंस आपके होंगे, और जो पार्ट टू रहेगा वो डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट का रिलेटेड होगा जिसमें नाइंटी सिक्स क्वेश्चंस आपके यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे। तो ये इसका फ्रेंड्स Syllabus है और एग्जाम पैटर्न है। फुल डिटेल फ्रेंड्स इसकी ऑफिशियल Notification में आपको देखने को मिल जाएगा। अभी ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में जारी हुआ है, इसकी जो भी अदर टर्म्स एंड कंडीशन है, एप्लीकेशन फॉर्म है, वो सारी जानकारी आपको फ्रेंड्स इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगी। या फिर जैसे ही ये अपडेट आएगा ऑफिशियल वेबसाइट पर वो डिटेल्स आपको Jobrasta.com पर भी अपडेट कर दी जाएंगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है, क्या इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस है, कब से कब तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये अपडेट पसंद आई है, आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके, तो friends like subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.